हिंदुस्तान के सब गरीब परिवार हैं, उनकी लिस्ट बनाई जाएगे, उसमें जादा से जादा 88% के होंगे, होंगे नहीं होंगे? जो भी गरीब परिवार हैं, उन परिवारों में एक महिला को साल का एक लाक रुपिया बैंक अकाउंट में दिया जाएगा. सिधा, हर महीने आपके बैंक अकाउंट में पैसा आएगा, सभी कास्ट को, जेनरल कास्ट, OBC, दलेत, आदिवासी, जो भी गरीब है, एक लाक रुपिया, खाउंटी के उसके तो बात बोलने की ज़रूरत ही नहीं, वो तो हम करेंगे ही करेंगे महराश्टरा में. तो एक लाक रुपिया, देखें क्या होता है, पुर्ष काम करता है, फैक्टरी में जाता है, फैक्टरी में काम करता है, सही बार, महिला क्या करती है, महिला बाहर जाके काम करती है, उसकी एक शिफ्ट वो गई, और दूसरी शिफ्ट क्या होती है, घर को चलाती है, तो महिला डबल काम करती है, आपके जैसे, आपके जैसे जाके जॉब करती है, और पिर जब आप घर आते हो, घर का पुरा काम, बच्चों का पुरा काम, स्कूल में मदद, खाना, बोजन, डबल काम करती है, उस डबल काम के लिए, हिंदूस्तान की सरकार ने, महिला को कभी, सैलरी निदी पैसा नहीं दिया, यह हम free में नहीं दे रहें पैसा यह मत सोचें कि एक लाघ रुपए हिंदुस्तान की गरीब महिलां को free में दिया जा रहा है नहीं वो जो हिंदुस्तान के future generation के लिए मेहनत करती है 7-8 घंटे रसोई में काम करती है घर में काम करती है उसके लिए ये एक लाख रुपिया उनको दिया जा रहा है नियाय का हक मिलने तक